कैसे हैं हमारे नन्हे नन्हे प्यारे प्यारे फरिश्ते? ठीक हो ना बेटे? गुड। सबकी दुआएँ ले रहे हो ना? अच्छे अच्छे काम कर रहे हो ना? शाबाश। तो बेटे, हमने जो पिछले वीडियो में आपको Nanha Fankaar पाठ का पठन बताया था, उचित भाव भंगिमाओं के साथ उसे पढ़ के बताया था और नए शब्द अर्थ बताए थे, मुहावरे बताए थे, है ना? तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपने उसको अच्छे से सुना होगा, पढ़ा होगा और जो है पाठ को समझा होगा, है ना? तो आज हम पढ़ेंगे Nanha Fankaar, जो हमारी RIMJHIM पाठ्य पुस्तक पाँचवीं की है, NCERT की, उसके पांचवें पाठ का, जिसका नाम है Nanha Fankaar, उसके प्रश्न अभ्यास। ठीक है, शुरू करें। गुड। केशव की घंटियां। प्रश्न एक, माशाअल्लाह, ये घंटियां कितनी सुंदर हैं, तुमने खुद बनाई हैं। बादशाह अकबर ने यह बात किस लिए कही होगी? क, केशव के काम की तारीफ में। ख, यह जानने के लिए कि घंटियां कितनी सुंदर हैं। ग, केशव से बातचीत शुरू करने के लिए। घ, घंटियां किसने बनाई यह जानने के लिए। ङ, क्योंकि उन्हें यकीन नहीं था कि दस साल का बच्चा केशव इतनी सुंदर घंटियां बना सकता है। या कोई और कारण जो तुम्हें ठीक लगता हो, बताओ। क्यों कहा होगा बादशाह अकबर ने माशाअल्लाह ये घंटियां कितनी सुंदर हैं? बिल्कुल सही, क्योंकि उन्हें यकीन नहीं था कि दस साल का बच्चा केशव इतनी सुंदर घंटियां बना सकता है, है ना? प्रश्न दो, केशव पत्थर पर घंटियां तथा कड़ियां तराश रहा था। उसके द्वारा उसके द्वारा तराशी जा रही घंटियों और कड़ियों का चित्र अपनी कॉपी में बनाओ। तुम्हें क्या कोई खास इमारत याद आ रही है जिसमें नक्काशी की गई हो? संभव हो तो उसकी तस्वीर चिपकाओ। तो केशव घंटियों पर, पत्थर की घंटियों पर कड़ियाँ तराश रहा था ना, तो आपको उस उन घंटियों और कड़ियों का चित्र अपनी कॉपी में बनाना है, ड्राइंग करनी है, आपकी बुक में बनी हुई है बेटे, है ना? और आपको क्या कोई ऐसी खास इमारत याद आ रही है, कोई ऐसी बिल्डिंग याद आ रही है जिसमें आपने देखा हो कि बहुत खूबसूरत नक्काशी की गई है, शिल्पकारी की गई है? आपके गांव में, आपके घर में, किसी किले में आप गए हो, किसी महल को आपने देखा हो। हमारे हिंदुस्तान के मंदिरों में तो हर एक मंदिर में बहुत सुंदर शिल्पकला है।
पुराने मंदिरों में तो और भी सुंदर सुंदर, है ना? तो मैंने अभी कुछ महीने पहले अक्षरधाम मंदिर गई थी दिल्ली में तो वहाँ की जो है मुझे बहुत सुंदर लगी नक्काशी। तो मैंने उसका ये चित्र यहाँ भेजा है। आप अपना जो भी आपको पसंद हो हर एक के, हर एक ने ज़रूर देखा होंगे बहुत सारी ऐसे इमारतें जिनमें सुंदर नक्काशी की गई है। आप उसका चित्र यहाँ यदि संभव हो तो लगा सकते हो या बातचीत कर सकते हो, याद कर, सोच सकते हो कि हाँ जी वहाँ गए थे हम लोग। पुराने फोटोग्राफ्स में देख सकते हो आप कि देखो कितनी सुंदर शिल्पकला है, नक्काशी है है ना? आना जाना। केशव के पिता गुजरात से आगरा आकर बस गए थे। हो सकता है तुम या तुम्हारे कुछ साथियों के माता पिता भी कहीं और से आकर यहाँ बस गए हों, कहीं और से यहाँ आकर बस गए हों। बातचीत करके पता लगाओ कि ऐसा करने के क्या कारण होते हैं। आपने देखा होगा आपके घर के आसपास जो है वो का, कुछ लोग उनका पैतृक गांव तो आ, कोई और होता है है ना? लेकिन वो किसी कार्यवश, किसी मजबूरी के तहत या तबा वहाँ पर किसी और जगह पे आके बस गए हैं। जैसे केशव गुजरात से आगरा आके उसके पिताजी बस गए थे। तो बेटे मैंने पिछले वीडियो में आपको ना एक मैप दिया था वीडियो के एंड में, वहाँ बताया था गुजरात से उत्तर प्रदेश में आगरा कहाँ है, वो पूरा रूट आपको ना एक मार्क करके दिया था, आप उसको भी देख लेना एक बार। तो केशव के पिताजी भी कार्य के सिलसिले में ही वहाँ पर आए थे, उनको वहाँ काम मिल गया था फतेहपुर सीकरी का महल बनाने के लिए। तो ऐसे ही आप बताओ क्यों आते हैं लोग अपनी जगह, अपना पैतृक घर छोड़ के दूसरी जगह जाने के लिए क्यों रहते हैं, आते हैं लोग, क्यों मजबूर हो जाते हैं? हम्म हाँ, बिल्कुल सही। अक्सर लोग रोजगार की तलाश में या नौकरी में तबादलों के कारण अपना घर छोड़कर दूसरी जगह बसने का निर्णय लेते हैं। कभी-कभी बेहतर सुविधाओं जैसे स्वास्थ्य, शिक्षा, सफाई आदि के कारण भी ऐसा करते हैं, है ना? अक्सर लोग अपना रोजगार मतलब अपना अपनी रोजी रोटी के कारण अपना घर छोड़कर कहीं बाहर जाते हैं, परदेश में भी जाते हैं, दूसरे देशों में भी जाते हैं नौकरी की तलाश में या नौकरी के कारण। और कई बार तबादले ऐसे होते हैं, ट्रांसफ़र्स होती हैं, जैसे हमारे फौजी भाई हैं, वो तो फौजी भाई हैं और सरकारी विभाग है जहाँ या और कंपनीज भी हैं जहाँ पे ट्रांसफ़र्स के कारण, तबादलों के कारण भी अपना घर छोड़ के दूसरी जगह पर जाना पड़ता है। या कई बार ऐसा होता है कि हमें हॉस्पिटल्स के कारण जहाँ अच्छी स्वास्थ्य सुविधाएं हैं या जहाँ पे अच्छी पढ़ाई लिखाई है।
अच्छी शिक्षा की सुविधाएँ हैं, है ना? या फिर कोई और सफ़ाई है, साफ़ सफ़ाई है, कोई और कारणों की वजह से भी हमें कई बार अपना घर छोड़कर दूसरी जगह पर जाकर बसना पड़ता है। कहानी से प्रश्न तीन, अकबर को पहरेदार की दखलंदाजी अच्छी क्यों नहीं लगी? उत्तर, बताओ क्यों नहीं अच्छी लगी बेटे? पहरेदार ने आकर बोला था ना, अकबर बच्चे से बात कर रहा था। पहरेदार ने आकर बोला था कि बादशाह हुजूर, मुझे पता नहीं चला। तो उसने आके बच्चे को भी डांटा, बच्चा भी अलर्ट हो गया, बच्चा भी थोड़ा सा सावधान हो गया, है ना, संकोच में आ गया। तो क्यों नहीं अच्छा लगा अकबर को पहरेदार की दखलंदाजी? हाँ, अकबर को पहरेदार की दखलंदाजी इसलिए अच्छी नहीं लगी क्योंकि वे चाहते थे कि केशव बिना संकोच उनसे अपनी, अपने और अपनी कला के विषय में बातचीत करे, है ना। अकबर को पहरेदार की दखलंदाजी इसलिए अच्छी नहीं लगी क्योंकि वे चाहते थे कि केशव बिना संकोच उनसे अपने और अपनी कला के विषय में बातचीत करे। अगला प्रश्न, लगता है कोई बहुत बड़ा आदमी है। यहाँ पर बड़े आदमी से केशव का क्या मतलब है? बताओ क्या मतलब है? बड़ा आदमी मतलब उम्र में बड़ा? बिल्कुल सही। यहाँ पर बड़े आदमी से केशव का मतलब है किसी उच्च पद वाले या अमीर व्यक्ति से, है ना। केशव ने देखा उन्होंने अंगूठियां पहनी हैं, मालाएं पहनी हैं और बड़ी बड़ी मूछें हैं, तो उसको लगा कि ये कोई बहुत ऊंचे पद वाला कोई बड़ा ऑफिसर या कोई बड़ा अमीर व्यक्ति है, है ना। यहाँ पे बड़ा आदमी उसके पद के कारण, पोजीशन के कारण बड़ा या फिर उसके धन के कारण बड़ा बोला गया, उम्र के कारण नहीं, ठीक है। प्रश्न पाँच, खरगोश की सी कातर आंखें। पशु पक्षियों से तुलना करते हुए और भी बहुत सी बातें कही जाती हैं, जैसे हिरण जैसी चाल। ऐसे ही कुछ उदाहरण तुम भी बताओ। आपने देखा ना, जब उसको मालूम चला वो बादशाह अकबर है तो उसने खरगोश की सी कातर आंखों से देखा केशव ने। कातर आंखें दयनीय आंखें, जिसको देख के दया आ जाए, है ना। तो खरगोश की आंखों से तुलना की गई उस वक्त, उसकी आंखों में दया वाली भावना थी कि मुझ पर दया करो टाइप, और वो इसलिए खरगोश की आंखों से उसकी तुलना की गई। ऐसे ही हम कई जानवरों से उनके गुणों के कारण तुलना करते हैं, जैसे लोमड़ी जैसी चालाक, कोई बहुत चालाक होता है तो हम कहते हैं तुम लोमड़ी जैसी चालाक हो। कछुए जैसे सुस्त, कछुआ धीरे धीरे चलता है तो हम कहते हैं कछुए जैसे चल काम कर रहे हो। मछली जैसी आंखें, जिसकी मछली के जैसी शेप की आंखें होती हैं उसको मछली जैसी, हम आंखों की तुलना मछली से करते हैं। हिरण से भी करते हैं आंखों की तुलना कई बार, क्योंकि हिरण की आंखें बहुत सुंदर होती हैं। और कुत्ते जैसा वफादार, कुत्ता आपको मालूम है डॉग्स बहुत वफादार होते हैं, सिंसियर होते हैं। कोयल जैसी आवाज़, कोई बहुत मीठी आवाज़ नहीं बोलता है तो हम कहते हैं कि कोयल जैसी आवाज़ है।
शेर जैसी दहाड़, कोई बहुत ज़ोर से गरजता है तो हम कहते हैं, अरे तुम शेर की तरह दहाड़ रहे हो। हाथी जैसी चाल, हाथी की चाल देखिए अपनी मस्ती से चलता है, उसे गजगामिनी भी बोलते हैं कई बार। गजगामिनी किसी की चाल को बोलते हैं, मतलब वो मस्ती में चल रहा है, हाथी जैसी चाल। गाय जैसा भोला, गाय जैसी भोली, कोई बहुत भोला भाला हम कहते हैं ये तो गाय जैसा भोला है। ठीक है, तो इस तरह से हम जानवरों या पशु पक्षियों की तुलना जो है उनकी तुलना हम कई बार हमारी बहुत सारी आदतों से करते हैं। तो आपने, मैंने, मैम ने कुछ बताया, आप भी कुछ सोच सकते हैं ना बेटे। अगला प्रश्न, अकबर ने जब नक्काशी सीखना चाहा तो केशव ने उन्हें संदेह भरी नजरों से क्यों देखा? अकबर ने जब नक्काशी सीखना चाहा तो केशव ने उन्हें संदेह भरी नजरों से क्यों देखा? केशव ने उनको ऐसे शक की नजरों से क्यों देखा कि जब बादशाह अकबर ने कहा मुझे सिखाओगे? हम्म, बिल्कुल सही। केशव ने उन्हें संदेह भरी नजरों से इसलिए देखा क्योंकि उसे सम, यह समझ नहीं आ रहा था कि बादशाह अपनी सल्तनत का कार्य छोड़कर नक्काशी क्यों सीखना चाहते हैं। उसे लग रहा था कि शायद यह काम उनकी हैसियत के लिए ठीक नहीं है। फिर से पढ़ेंगे, केशव ने उन्हें संदेह भरी नजरों से इसलिए देखा क्योंकि उसे यह समझ नहीं आ रहा था कि बादशाह अपनी सल्तनत का कार्य छोड़कर नक्काशी क्यों सीखना चाहते हैं। उसे लग रहा था कि शायद यह काम उनकी हैसियत के लिए ठीक नहीं है, है ना। तो पहले तो उसको केशव को ये समझ नहीं आ रहा था कि बादशाह इतनी बड़ी सल्तनत का मालिक है, उनकी सल्तनत में कितने काम होते हैं, वो सारे कार्य छोड़कर यहाँ मेरे साथ ये नक्काशी क्यों सीखना चाहता है, चाहते हैं। और दूसरा उनको, उसको ये लग रहा था कि बादशाह की हैसियत के लिए, मतलब बादशाह तो सिंहासन पे बैठने वाले, सिंहासन पे बैठते हैं, यहाँ बैठकर नक्काशी सीखना शायद उनके लिए, उनकी हैसियत के लिए ठीक नहीं है। इसलिए केशव उन्हें संदेह भरी नजरों से देख रहा था। ठीक है, अगला प्रश्न, केशव दस साल का है, क्या उसकी उम्र के बच्चों का इस तरह के काम से जुड़ना ठीक है? अपने उत्तर का कारण जरूर बताओ। बेटे आप लोग भी दस साल के हो ना, आप पांचवी में हो तो दस साल या थोड़ा सा एक आध साल शायद ज़्यादा हो, तो आपकी उम्र का है केशव, और इतने बड़े हथौड़े छैनी से वो पत्थरों पे नक्काशी कर रहा है। तो क्या आपको लगता है कि केशव को इस वक्त ये वाला सारा काम शुरू करना चाहिए, या आपको लगता है कि अभी उसे पढ़ना लिखना चाहिए और उसे अपना मानसिक और शारीरिक विकास पे ध्यान देना चाहिए? क्या लगता है आपको?
हाँ, बिल्कुल सही। नहीं, मेरे विचार से इतनी छोटी उम्र के बच्चों का इस तरह के काम से जुड़ना ठीक नहीं है। यह उम्र तो पढ़ाई लिखाई और खेल कूद के द्वारा मानसिक और शारीरिक विकास की होती है है ना? अभी पढ़ेगा लिखेगा उसका दिमाग मानसिक विकास होगा और ज़्यादा, और शरीर खेलेगा कूदेगा, शरीर का विकास होगा, है ना? तो उसको अभी तो खूब पढ़ाई लिखाई करनी चाहिए, है ना? अगला प्रश्न, केशव बार बार सबको सुनाता, केशव सबसे क्या कहता होगा? कल्पना करके केशव के शब्दों में लिखो। पाठ में आया ना, केशव सबको बार बार सुना रहा था कि बादशाह अकबर आए थे मिलने के लिए, तो वो क्या बोल रहा होगा? आप अपनी भाषा में बताओ, क्या बोल रहा होगा बेटे वो? हाँ, केशव सबसे यही कहता होगा कि आज मैंने बादशाह अकबर को नक्काशी सिखाई, उन्हें मेरा काम बहुत अच्छा लगा और सिर्फ मुझसे ही कहा कि मुझे नक्काशी सिखाओगे। पहले तो मुझे विश्वास ही नहीं हुआ, लेकिन फिर मैंने उनको सिखाना शुरू किया। उन्होंने मुझे जी हुजूर भी कहा। जब मैं बड़ा हो जाऊंगा और बहुत अच्छा शिल्पकार बन जाऊंगा तो वो मुझे अपने कारखाने में भी काम देंगे। ठीक है, ऐसे कुछ कहा होगा ना बेटे उसने, आप भी अपनी भाषा में लिख सकते हो। तो फिर से एक बार पढ़ लेते हैं। केशव बार बार सबको सुनाता, केशव सबसे क्या कहता होगा? कल्पना करके केशव के शब्दों में लिखो। उत्तर, केशव सबसे यही कहता होगा कि आज मैंने बादशाह अकबर को नक्काशी सिखाई, उन्हें मेरा काम बहुत अच्छा लगा और सिर्फ मुझसे ही कहा कि मुझे नक्काशी सिखाओगे। पहले तो मुझे विश्वास ही नहीं हुआ, लेकिन फिर मैंने उनको सिखाना शुरू किया। उन्होंने मुझे जी हुजूर भी कहा। जब मैं बड़ा हो जाऊंगा, अब बहुत अच्छा शिल्पकार बन जाऊंगा, तो वो मुझे अपने कारखाने में भी काम देंगे। ठीक है। शब्दों की निराली दुनिया। नक्काशी जैसे किसी एक काम को चुनो, बढ़ईगिरी, मिस्त्री इत्यादि, जिसमें औजारों का इस्तेमाल होता है। उन खास औजारों के नाम और काम पता करके लिखो। फिर से पढ़ेंगे। नक्काशी जैसे किसी एक काम को चुनो, जैसे कि बढ़ईगिरी, मिस्त्री इत्यादि, जिसमें औजारों का प्रयोग इस्तेमाल होता है। उन खास औजारों के नाम और काम पता करके लिखो। जब भी हम बेटे आ, किसी आ, कार्य को करते हैं जैसे कोई बहुत अच्छा खाना बनाता है तो उसको खाने का हुनर आता है, खाने का फ़न आता है है ना? कोई बहुत अच्छे कपड़े सिलता है तो वो उस, वो भी उसका फ़न है। फ़न मतलब उसकी ये कला है। कोई बहुत अच्छी मूर्तियाँ बनाता है, कोई बहुत अच्छा फर्नीचर बनाता है। तो ये सब हमारे अलग अलग तरह के जो है वो कलाएँ होती हैं अलग अलग तरह के हुनर होते हैं, फ़न जिसको बोलते हैं। तो इनमें से वो बोल रहे हैं कि जैसे नक्काशी एक काम है, ऐसे ही कोई भी एक काम चुनो जिसमें कि औजारों का प्रयोग होता है। आ, कुछ उसके लिए औजार चाहिए कार्य करने के लिए, खाली हाथों से वो काम नहीं कर कर सकते हैं। तो आपको उन औजारों के नाम बताने हैं और वो किस काम आते हैं वो बताने हैं, ठीक है? तो मैंने यहाँ दर्जी का काम बताया है। आप कुछ और काम भी, जिस भी काम को आप, जो भी काम आपको अच्छा लगता है उस काम के बारे में जाके पूछ लो कि जैसे आप, आपको इस काम के लिए क्या क्या औजार चाहिए और वो क्या क्या काम करते हैं, किस काम आते हैं, वो नोट करो, है ना? अपना सर्वे खुद करो। मैंने यहाँ पे दर्जी के काम के बारे में लिखा है। दर्जी के काम में प्रयुक्त होने वाले औजारों के नाम हैं। सबसे पहले कैंची। कैंची किस लिए इस्तेमाल होती है? कपड़ा काटने के लिए। सुई धागा कपड़ा सिलने और कढ़ाई करने के लिए। सिलाई मशीन कपड़ा सिलने के लिए। इंची टेप नाप लेने के लिए। ठीक है, फिर से पढ़ेंगे। दर्जी के काम में प्रयुक्त होने वाले औजारों के नाम हैं कैंची कपड़ा काटने के लिए, सुई धागा कपड़ा सिलने और कढ़ाई करने के लिए, सिलाई मशीन कपड़ा सिलने के लिए, इंची टेप नाप लेने के लिए। अगला प्रश्न, छैनी, हथौड़ा, तराशना, किरचें, ये सब पत्थर के काम से जुड़े हुए शब्द हैं। लकड़ी के दुकानदार और बढ़ई से बात करके लकड़ी के काम से जुड़े शब्द इकट्ठे करो और कक्षा में उन पर सामूहिक रूप से बातचीत करो। कुछ शब्द हम यहाँ दे रहे हैं, आरी, रंदा, बुरादा, प्लाई, सूर्त। फिर से पढ़ेंगे, छैनी, हथौड़ा, तराशना, किरचें, ये सब पत्थर के काम से जुड़े हुए शब्द हैं। लकड़ी के दुकानदार और बढ़ई से बात करके लकड़ी के काम से जुड़े शब्द इकट्ठे करो और कक्षा में उन पर सामूहिक रूप से बातचीत करो। कुछ शब्द हम यहाँ दे रहे हैं, आरी, रंदा, बुरादा, प्लाई, सूर्त। तो बेटे जैसे छैनी, हथौड़ा, तराशना, किरचें, ये सब पत्थर के काम से जुड़े हुए शब्द है ना। तो कह रहे हैं आप लकड़ी के दुकानदार से लकड़ी के काम में क्या क्या औजार यूज होते हैं उनके बारे में पता करके आपस में डिस्कस करो। तो कुछ शब्द यहाँ बताए हैं, आरी, रंदा, बुरादा, प्लाई, सूर्त। ठीक है, तो हम नीचे कुछ औजारों के नाम आपको और बता रहे हैं और उनके क्या कार्य हैं वो भी बता रहे हैं बच्चे। बढ़ईगिरी में प्रयुक्त होने वाले औजारों के नाम हैं हथौड़ी। हथौड़ी किस काम आती है? लकड़ी या दीवार में कील ठोकने के लिए। आरी। आरी किस काम आती है? लकड़ी काटने के लिए। पेचकस किस काम आता है? पेच कसने के लिए। प्लायर किस काम आता है? पेच निकालने के लिए। आ, किसी फर्नीचर में पेच है लगा हुआ और उसको निकालने के लिए प्लायर खींच के निकालने के लिए। बर्मा किस काम आता है? छेद करने के लिए। रंदा किस काम आता है? लकड़ी की घिसाई करने के लिए, उसे चिकना बनाने के लिए, है ना। और ड्रिल मशीन किस काम आती है? लकड़ी में छेद करने के लिए। तो यहाँ नीचे बेटी मैंने एक पिक्चर में कुछ हथियार बताए हुए हैं। देखो आरी है यहाँ पर, और ये अलग अलग तरह की हथौड़ी है, और अलग अलग तरीके के वहाँ पे अपने कारपेंटर के काम में यूज़ होने वाले औजार हैं। ठीक है, फिर से पढ़ेंगे। हथौड़ी लकड़ी या दीवार में कील ठोकने के लिए, आरी लकड़ी काटने के लिए, पेचकस पेच कसने के लिए, प्लायर पेच निकालने के लिए, बर्मा छेद करने के लिए, रंदा लकड़ी की घिसाई करने के लिए, ड्रिल मशीन लकड़ी में छेद करने के लिए। अगला प्रश्न है, कटाव शब्द कट क्रिया से पैदा हुआ है। काटना कट क्रिया से बना है कटाव। ठीक है, नीचे लिखी संज्ञाएं किन क्रियाओं से बनी हैं? इन संज्ञाओं का अर्थ समझो और वाक्य में प्रयोग करो। चुनाव, पड़ाव, बहाव, लगाव। फिर से पढ़ेंगे। कटाव शब्द कट क्रिया से पैदा हुआ है। काटना या कट क्रिया जो होती है ना, उससे कटाव बना है बेटे। तो नीचे लिखी संज्ञाएं, नीचे कुछ संज्ञाएं दी हुई हैं, किन क्रियाओं से बनी है, किस काम से ये संज्ञा बनी है, उन संज्ञाओं का अर्थ समझो और वाक्यों में प्रयोग करो। उसको समझना है और उसका वाक्य में प्रयोग करना है। जैसे चुनाव संज्ञा है, ये किससे बना है? चुनना से, है ना। चुनाव, पड़ाव, बहाव, लगाव। उत्तर पहला है संज्ञा चुनाव। चुनाव संज्ञा है ना। फिर क्रिया, किस क्रिया से, किस काम से इसका ना ये बनी है संज्ञा, तो वो क्रिया है चुनना। चुनना से बना है चुनाव। और वाक्य प्रयोग, हमें चुनाव में अपना मत ज़रूर देना चाहिए। जब हमारे देश में चुनाव होते हैं तो उन चुनाव में जो लोग अपने मतदान कर सकते हैं उन लोगों को ज़रूर जाके अपना मत देना चाहिए। ठीक है, फिर संज्ञा है अगली पड़ाव। पड़ाव किससे बना है? पढ़ना से।
है ना? वाक्य प्रयोग, रात होने वाली है, हम यही पड़ाव डाल देते हैं। जैसे पहले ज़माने में राजा महाराजा या यात्री जो थे, वो चलते थे, पैदल चलते थे या बैलगाड़ियों में चलते थे, फिर जहाँ रात होने वाली होती थी, वहीं पर वो अपना रुक जाते थे, पड़ाव डाल लेते थे। मतलब वहाँ पे अपना सब कुछ वहाँ पे सामान वहीं रख के, टेंट वगैरह लगा के, खाना खुना बना के पूरी रात वहीं काटते थे, फिर अगले दिन सुबह होके फिर चलते थे। तो इसको बोलते हैं पड़ाव, ठीक है? तो पड़ाव किस संज्ञा किस क्रिया से बनी है? पढ़ना से। वाक्य प्रयोग, रात होने वाली है, हम यही पड़ाव डाल देते हैं। तीसरा है, संज्ञा है बहाव, और बहाव किस क्रिया से बना है? बहना। और वाक्य प्रयोग, अत्यधिक वर्षा होने के कारण नदी का बहाव तेज हो गया है। संज्ञा बहाव किस क्रिया से बनी है बहाव? बहना। और वाक्य प्रयोग, अत्यधिक वर्षा होने के कारण नदी का बहाव तेज हो गया है। शाबाश। फिर चौथा है संज्ञा लगाव। किस क्रिया से बना है लगाव? लगना से, है ना? संज्ञा है लगाव और क्रिया है लगना। और वाक्य प्रयोग क्या है? मुझे अपने परिवार से बहुत लगाव है। वाक्य प्रयोग क्या हुआ? मुझे अपने परिवार से बहुत लगाव है। ठीक है? मुझे अपने खिलौनों से बहुत लगाव है है ना? कुछ भी लिख सकते हो। प्रश्न तीन, लड़के ने जल्दी जल्दी कोई प्रार्थना बुदबुदाई। रेखांकित शब्द और नीचे लिखे शब्दों में क्या अंतर है? वाक्य बनाकर अंतर स्पष्ट करो। फुसफुसाना, बड़बड़ाना, भुनभुनाना। फिर से पढ़ेंगे। लड़के ने जल्दी जल्दी कोई प्रार्थना बुदबुदाई। रेखांकित शब्द और नीचे लिखे शब्दों में क्या अंतर है? वाक्य बनाकर अंतर स्पष्ट करो। फुसफुसाना, बड़बड़ाना, भुनभुनाना। ठीक है बेटे, ये कुछ शब्द हैं, इनके इनके अर्थ बताने हैं हमको, उनका वाक्य प्रयोग करके समझाना है। तो आपने देखा ना, पाठ के शुरू में आपने देखा जब बच्चा ने अपना काम शुरू करने से पहले प्रार्थना बुदबुदाई, बुदबुदाना होता है मुंह ही मुंह में कुछ बोलना, ठीक है? जैसे कि हे ईश्वर, आज का दिन बहुत अच्छा बीते और जो भी भगवान का, भगवान जी मैं काम शुरू कर रहा हूँ, मेरे से बहुत अच्छी घंटियाँ बने, भगवान जी आप आ जाओ। कुछ भी आप जो प्रार्थना उसने मुंह में धीरे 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 मुंह में बोली, ठीक है? अगला है फुसफुसाना। फुसफुसाना क्या होता है? धीरे धीरे बोलना या कोई बात कहना, वो धीरे से मेरे कानों में फुसफुसाया। फुसफुसाने का मतलब क्या होता है? धीरे धीरे बोलना, कुछ बहुत ही कम वॉल्यूम में कुछ बोलना, बहुत कम आवाज़ में कुछ बोलना। जैसे तुझे पता है मेरी मम्मा ने ना आज मुझे टिफिन में हलवा दिया है। ये होता है फुसफुसाना। आप लोग ऐसे फुसफुसाते हो ना कानों में एक दूसरे के, जब मैम बोलती हैं ज़ोर से नहीं बोलना तो वो धीरे से मेरे कानों में फुसफुसाया। फिर होता है बड़बड़ाना। बड़बड़ाना क्या होता है? गुस्से या क्रोध में कुछ ना कुछ बोलना। गुस्से या क्रोध में कुछ कुछ बोलना, उसको बोलते हैं बड़बड़ाना। मालकिन के डांटने पर वह बड़बड़ाते हुए काम छोड़कर चली गई। मालकिन के डांटने पर वह बड़बड़ाते हुए काम छोड़कर चली गई, गुस्से में कुछ कुछ बोलते हुए चली गई। फिर होता है भुनभुनाना। एक होता है बड़बड़ाना, एक होता है भुनभुनाना। बड़बड़ाना मतलब गुस्से में कुछ बोल, बोलना और एक होता है भुनभुनाना। धीरे धीरे जली कटी सुनाना। जिन लोगों को भुनभुनाने की आदत होती है, वो जल्दी बीमार पड़ते हैं। जली कटी सुनाना मतलब बुरी बुरी बातें बोलना, है ना? धीरे धीरे कुछ कुछ बोलते रहना मुँह में, ये तो ऐसे, ये तो ऐसे करती थी, सारा दिन यही काम है, यही ऐसे जो चिढ़ता रहता है ना, भुनभुना, भुनभुनाना मतलब चिड़ चिड़ के कुछ कुछ बोलते रहना। धीरे धीरे जली कटी सुनाना। तो जिन लोगों को भुनभुनाने की आदत होती है, वो जल्दी बीमार पड़ते हैं। क्यों? क्योंकि आ, हम दूसरों पर गुस्सा करेंगे तो वो पहले तो हमारे खुद की सेहत पे असर डालता है ना बेटे। दूसरे तक तो गुस्से वाली बात बाद में पहुँचती है, लेकिन पहले तो हम ही, हमने गुस्सा किया तो हमारे उस पे, हमारे मन पे असर पड़ता है उसका, और जैसा मन पे असर पड़ता है तो तन भी, हमारा शरीर भी वैसे बन जाता है। तो जो लोग भुनभुनाते हैं उन्हें वो जल्दी बीमार हो जाते हैं, ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, है ना। तो अपना नुकसान नहीं करना चाहिए, भुनभुनाना नहीं चाहिए, गुस्सा नहीं करना चाहिए, है ना नन्हे फरिश्तों। तो नेक्स्ट देखते हैं, बेवकूफ़ खड़ा हो, हुजूर आला के सामने बैठने की ज़रूरत कैसे की तूने, झुक कर इन्हें सलाम कर। महल के पहरेदार ने केशव से यह क्यों कहा? यह इसलिए कहा क्योंकि, अच्छा ये ऑप्शंस है यहाँ पर, आपको बताना है बेटा इन चार पांच ऑप्शंस में से कौन से सही है। बेवकूफ़ खड़ा हो, हुजूर आला के सामने बैठने की ज़रूरत कैसे की तूने, झुक कर इन्हें सलाम कर। महल के पहरेदार ने केशव से यह इसलिए कहा क्योंकि क बादशाह के सामने बैठे रहना उनका अपमान करने जैसा है। ख पहरेदार यह कहकर अपनी वफादारी दिखाना चाहता था। ग पहरेदार को बादशाह के आने का पता नहीं चला, इसीलिए वह घबरा गया था। घ बादशाह का केशव से बात करना पहरेदार को अच्छा नहीं लगा। कौन सा उत्तर सही है बेटे? फिर से पढ़ते हैं चारों ऑप्शंस। बादशाह के सामने बैठे रहना उनका अपमान करने जैसा है। ख पहरेदार यह कहकर अपनी वफादारी दिखाना चाहता था। ग पहरेदार को बादशाह के आने का पता नहीं चला, इसीलिए वह घबरा गया था। घ बादशाह का केशव से बात करना पहरेदार को अच्छा नहीं लगा।
तो कौन सा उत्तर सही है? यस, बिल्कुल सही। पहरेदार यह कहकर अपनी वफादारी दिखाना चाहता था, है ना? पहरेदार अपनी ड्यूटी कर रहा, उसको अपनी ड्यूटी दिखाना चाह रहा था कि मेरी ये ड्यूटी है कि बच्चा वहाँ पे खड़ा नहीं हो रहा बादशाह के सामने तो बच्चे को कि आप खड़े हो जाओ, बादशाह के सामने बैठना नहीं है। तो पहरेदार यह कहकर अपनी वफादारी दिखाना चाहता था। ठीक है बेटे? तो ये थे हमारे इस पाठ के प्रश्न उत्तर। तो आप लोग बहुत ध्यान से इसको समझना और पढ़ना बेटे, और जो आपने उत्तर कॉपी में लिखने हैं तो वीडियो को पॉज करके ना, वीडियो को बीच में रोक कर आप उतना उत्तर अपनी कॉपी में लिख सकते हो। ठीक है? अच्छे से पढ़ना बेटे, खूब पढ़ो लिखो, बड़े बनो और अच्छे अच्छे काम करो, सबसे दुआएं लो। ठीक है? अगले वीडियो में मिलते हैं। Bye, God bless you.